अजमेर रेलवे स्टेशन के प्लाटफॉर्म पर इतनी भीड थी कि वहां की कोई बैंच खाली नहीं थी एक बैंच पर एक परिवार जो पहनावे से हिंदू लग रहा था बुरके में एक अधेर सू सभ्य महिला बैठी थी बहुत देर चुपचा बैठने के बाद बुरके में बैठी महिला ने बगल में बैठे युवक से पूछा अजमेर के रहने वाले हैं या फिर यहां घूमने आए हैं युवक ने बताया जी अपने माता पिता के साथ पुषकर में ब्रह्मा जी के मंदिर के दर्शन करने आया था महिला ने बुरा मू बनाते हुए फिर पूछा आप लोग अजमेर शरीफ की दरगाह पर नहीं गए युवक ने उस महिला से प्रतिउत्तर कर दिया क्या आप ब्रह्मा जी के मंदिर गई थी महिला अपने मू को और बुरा बनाते हुए बोली लाहौल विला कुवत इसलाम में बुद्परस्ती हराम है और आप पूछ रहें कि ब्रह्मा के मंदिर में गई थी तब युवक जला कर बोला जब आप ब्रह्मा जी के मंदिर में जाना हराम मानती हैं तो हम क्यों अजमेर शरीफ की दरगाह पर जाकर अपना माथा फोड़ें महिला युवक की मा से शिकायती लहजे में बोली देखे बहन जी आपका लड़का तो बड़ा बत्तमीज है ऐसी मजभी कटरता की वज़े से ही तो हमारी कौमी एकता में फूट पड़ रही है युवक की मा मुस्कुराते हुए बोली ठीक कहा बहन जी कौमी एकता का ठेका ह हिंदूों ने ही ले रखा है अगर हर हिंदू माबाप अपने बच्चे को बताए कि अजमेर दरगाह वाले खवाजा मोहिनुद्दीन चिष्टी ने किस तरह इसलाम कबूल ना करने पर पृत्वीराच चौहान की पत्नी संयोगिता को मुस्लिम सैनिकों के बीच बलातकार क के बाद भी छोड़ दिया था जबकि एक बार उसने हारने पर चौहान की आँख में जलता हुआ सरिया डाल दिया जिससे वो अंदे हो गए मुहमद गौरी पृत्वीराच चौहान की आवाज सुनकर उसी दिशा में तीर चलानी की कला को देखना चाहता था पृत्वीराच के शव को घसीटते हुए अफगानिस्तान ले गए और दफन किया चौहान की कबर पर जो भी मुसल्मान वहां जाता था प्रचलन के अनुसार वहां रखे जूते से उसे मारता था फिर भी हम हिंदू हैं कि सेकुलर बने फिरे हैं बाद में शेर सिंग राणा ने अफगानि जंसकार किया और उनकी अस्तियों को हिंदुस्तान लाकर गंगा में प्रवाहित कर दिया अजमेर के खवाजा मोहिनुद्दीन चिष्टी को 90 लाख हिंदूों को इसलाम में लाने का गौरव प्राप्त है मोहिनुद्दीन चिष्टी ने ही मुहम्मद गौरी को भारत करेंगे दुख है ऐसे हिंदूओं पर दोस्तों अगर आप भी सच्चे हिंदू हैं तो इस वीडियो को जादा से जादा लोगों तक पहुंचाएं हमारे इस वीडियो को लाइक करके शेयर करें देखते रहें चमतकारी तोटके